सो हेलो फ्रेंड्स, इस लेक्चर में हम देखेंगे हमारे IGNOU सीरीज़ में जो Sociology सब्जेक्ट है, जो कोर्स है, उसमें जो MSO-01 है, Block-1 है, उसमें स्पेंसर का ब्लॉक विकासवाद देखेंगे। तो स्पेंसर का विकासवाद क्या है? स्पेंसर सामाजिक डार्विनिस्ट था, सामाजिक डार्विनिस्ट था। जैसे कि डार्विन थे वैसे ही स्पेंसर सामाजिक डार्विनिस्ट था और उसकी राय थी कि समाज स्वयं प्रगति करता है। स्पेंसर सामाजिक डार्विनिस्ट था, उसकी राय थी कि समाज स्वयं प्रगति करता है और इस विकास में किसी का दखल नहीं होना चाहिए। स्पेंसर ने सामाजिक संस्थानों की तुलना, स्पेंसर ने सामाजिक संस्थानों जो इंस्टीट्यूट है, सामाजिक इंस्टीट्यूट है, सोशल इंस्टीट्यूट्स हैं, उनकी तुलना पौधों एवं पशुओं से की है। इस तरह उसने महसूस किया कि सामाजिक संस्थान बिना किसी ठोस प्रचंडता के खुद ही अपने पर्यावरण के अनुकूल स्वयं को ढाल लेता है। तो सामाजिक संस्थान है जो ठोस बिना किसी ठोस प्रचंडता के अपने पर्यावरण के अनुकूल स्वयं को ढाल लेते हैं। कौन से? सोशल इंस्टीट्यूशंस। सोशल इंस्टीट्यूशंस जैसे कि विवाह, जैसे कि विवाह होना एक सोशल इंस्टीट्यूशन है, मुंडन संस्कार होना एक सोशल इंस्टीट्यूशन है, दाह संस्कार होना एक सोशल इंस्टीट्यूशन है, है ना, जनेऊ पहनना एक सोशल इंस्टीट्यूशन है, मुसलमानों में खत, खतनी होना एक सोशल इंस्टीट्यूशन है। तो ये जो सोशल इंस्टीट्यूशन है ये स्पेंसर का विकासवाद है। ये और ये सामाजिक डार्विनिस्ट थे, वो वो समझते थे कि जो हमारा समाज है वो कैसे कैसे धीरे धीरे डेवलप हुआ है। जैसे डार्विन ने बताया था कि पहले पूंछ थी और ऐसे ऐसे कम होती चली गई लोगों में, है ना। तो स्पेंसर ने डार्विन के डार्विन के survival survival of the fittest, ये जो थ्योरी होती है इसका मतलब होता है सर्वाइवल ऑफ the fittest, मतलब जो चीज फिट होती है वही सर्वाइव करती है। और इसका मतलब है अगर कोई ऐसी परंपरा है, ऐसी कोई रूढ़ी है जो लोगों के दिमाग में अटक रही है, फिट नहीं हो रही है, तो वो अलग हो जाती है, वो समाप्त हो जाती है। जैसे कि सती प्रथा, सती प्रथा को राजा राम मोहन राय ने अपने प्रयासों से रुकवा दिया, बंद करवा दिया, बैन करवा दिया, है ना। तो ये ऐसी प्रथा थी, ये ऐसा इंस्टीट्यूशन था, सोशल इंस्टीट्यूशन था जो समाज को अटक रहा था, है ना, और वो फिट नहीं था समाज के लिए उस तरीके के परिवेश में। हम्म तो वही स्पेंसर का विकासवाद है कि सर्वाइवल, स्पेंसर ने डार्विन के सर्वाइवल ऑफ the fittest के आधार पर आधार वाक्य को ग्रहण किया, जहां जो सामाजिक और प्राकृतिक पर्यावरण, जो सामाजिक जो सामाजिक, सोशल और प्राकृतिक नेचुरल एनवायरनमेंट के अनुकूल स्वयं को ढाल सकते हैं वे जीवित रहेंगे, जबकि जो ऐसा नहीं कर सकते हैं उनका अंत हो जाएगा।
है ना, ये ऐसा है। स्पेंसर ने समाज को, स्पेंसर ने, जो स्पेंसर थे, इन्होंने समाज को ऐसी शरीर संरचना के रूप में देखा, ऐसी शरीर संरचना के रूप में देखा जहां विविध भाग या अंग, जो भाग हमारे पार्ट्स हैं बॉडी के, वैसे अंग के रूप में देखा, अंतः संबद्ध थे और उसकी समूची कार्य प्रणाली में प्रत्येक की अपनी भूमिका है। और उसकी समूची कार्य प्रणाली में, मतलब उसका पूरा सिस्टम जो है, जो उसका वर्किंग मेथड है, उसमें एक इंटरलिंकिंग है, में प्रत्येक की अपनी एक भूमिका है, एक अपनी डिग्निटी है, एक अपना रोल है। इस तरह काम्टे की तुलना में जिसके अनुसार, काम्टे की तुलना में जिसके अनुसार विकासवाद का संबंध विचारों से था। काम्टे ने क्या कहा था कि जो विकासवाद है, जो डेवलपमेंट थ्योरी है, जो डेवलपिज्म है, वो संबंध विचारों से है, थॉट से, हमारे थिंकिंग प्रोसेस से है। लेकिन स्पेंसर ने क्या कहा, स्पेंसर की अपनी वास्तविक भौतिक दुनिया थी। स्पेंसर ने कहा, स्पेंसर की अपनी वास्तविक रियल की भौतिक फिजिकल वर्ल्ड था, जिस जिस जिससे वह स्पष्ट करना चाहता था कि उसका विश्लेषण और उसका विश्लेषण करना चाहता था और उसका विश्लेषण करना चाहता था उस भौतिक दुनिया का और उसकी व्याख्या करना चाहता था। मतलब जो काम्टे थे वो तो विचारों को ही समाजवाद मानते थे, लेकिन स्पेंसर कहता था कि नहीं, एक भौतिक वर्ल्ड है जिसका एनालिसिस होना चाहिए, जिसका विश्लेषण होना चाहिए, जिसकी व्याख्या होनी चाहिए, वो क्यों है और वो आपस में हमारे शरीरों के अंग की तरह इंटर रिलेटेड है। तो स्पेंसर का विकासवादी केंद्र बिंदु, जो विकासवादी केंद्र बिंदु था, कम से कम द्विपरतीय था, दो लेयर स्ट्रक्चर में था। स्पेंसर का विकासवादी केंद्र बिंदु दो परतीय स्ट्रक्चर में था। पहले उदाहरण में, पहले एग्जाम्पल में क्या है, स्पेंसर का विकासवादी केंद्र बिंदु कम से कम दो परतों में था। पहले उदाहरण में स्पेंसर सामाजिक विकास में आकार कारक की बात करता है। पहले उदाहरण में स्पेंसर सामाजिक विकास में आकार की, आकार कारक की बात करता है कि सामाजिक विकास में जो हमारा सोशल डेवलपमेंट हो रहा है उसमें साइज जो है, साइज जो है उस एलिमेंट की हम बात करते हैं। इस प्रकार जैसे जैसे समाज का आकार बढ़ता है उसी तरह विविध बुनियादी एवं संस्थागत आवश्यकताएं एवं अपेक्षाएं भी बढ़ जाती हैं। जैसे जिस प्रकार हम लोग सिंगल होते हैं तो हमारा खर्चा पाँच हजार में चल सकता है, जब हम डबल होते हैं तो हमारा खर्चा बीस हजार में भी नहीं चल पाता है, और जहां हम तिवल या चौबल होते हैं वहां कम से कम पचास हजार रुपए चाहिए आज के समाज में रहने के लिए। तो ये क्या है, यही कहता है कि स्पेंसर यही कहते हैं कि सामाजिक विकास में आकार, जो हमारे फैमिली का आकार है, जो हमारे मोहल्ले का आकार है, जो हमारे जिले का आकार है, जो हमारे समाज का आकार है, जो हमारे देश की आबादी है, देश का जो आकार है 125, 130, 140 करोड़ की आबादी और उसमें वैक्सीनेशन करवाना एक बहुत बड़ी समस्या है, है ना। तो यही सब कारक जो हैं, आकार जो एक कारक है वो विविध बुनियादी एवं संस्थागत आवश्यकताएं और अपेक्षाओं को बढ़ा देता है। कितने भी हॉस्पिटल होंगे उनमें डॉक्टर, उसमें ऑक्सीजन और उसमें वेंटिलेटर की व्यवस्था करवाना एक असंभव सी बात है।
है ना। तो यही अपेक्षाएं बढ़ जाती हैं लोगों की। विभेदीकरण और विशिष्टीकरण हर क्षेत्र में प्रकट होने लगता है, विभेदीकरण होता है। अगर यही कम जनसंख्या हो तो सभी को फाइव स्टार की सुविधा उपलब्ध हो सके, लेकिन चूंकि इतनी पॉपुलेशन है तो कहीं पर थ्री स्टार, कहीं पर वन स्टार, कहीं पर रोड पर ही इलाज करवाना पड़ेगा आपको। विभेदीकरण है, डिफरेंशिएशन है, विशिष्टीकरण है, स्पेशलाइजेशन है कि कहीं पर स्पेशल ट्रीटमेंट हो रहा है एसी रूम में, कहीं हो रहा है कि खाट डाल के खेतों में ही इलाज हुआ जा रहा है। और सच यह है कि छोटे शहरों का आकार जटिलता महानगर से अलग होता है। जो छोटे शहर हैं उनका आकार जटिलता महानगर, जो बिग सिटीज हैं बॉम्बे, कोलकाता, दिल्ली, उनसे अलग है। स्पेंसर के अनुसार विविध समूहों के आस आपस में जुड़ने से, विविध समूहों के आपस में जुड़ने से समाज का आकार बढ़ता है। अगर अलग अलग समूह जुड़ जाएं, जैसे एग्रीकल्चर इंडस्ट्री भी पास में आ जाए, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री भी पास में आ जाए, साथ में मार्केटिंग इंडस्ट्री जैसे कि अमेजन का पैकेजिंग सेंटर भी पास में आ जाए, तो इतने सारे समूह जुड़ने से और साथ में सेंटर जो केंद्र सरकार है उसका भी लेजिस्लेटिव ऑफिस एक पास आ जाए, दिल्ली का भी ऑफिस एक पास आ जाए, और सारे रिसर्च एंड डेवलपमेंट इसरो वगैरह के भी सेंटर जो हैं दिल्ली में हो जाए, तो क्या होता है, इन सभी समुदाय के मिलने से जटिल समुदाय की ओर अग्रसर होना, आकार में बढ़ोतरी होना है। ये जटिल समुदाय हो गया, इसमें आकार में बढ़ोतरी होने लगती है। स्पेंसर द्वारा पेश दूसरी विकासवादी रूपरेखा, जो दूसरी रूपरेखा थी, युयुत्सु समाज से औद्योगिक समाज की ओर बढ़ना है। स्पेंसर द्वारा पेश दूसरी विकासवादी रूपरेखा युयुत्सु समाज जो जानना चाहता था, उससे औद्योगिक समाज जो इंडस्ट्रियल है, मैन्युफैक्चर करना चाहता है, की ओर है। युयुत्सु समाज ऐसे आरंभिक किस्म के संगठन है जिनका कार्य समाज की रक्षा करना है। पहले समाज युयुत्सु समाज कैसे थे, जैसे कि बेबीलोनिया समाज, उसमें सब खंजर वगैरह लेके अपनी सेना लेके तैयार रहते थे कि हमें अपने समाज की सुरक्षा करना है, और या अन्य समाज के प्रति आक्रामकता का रुख, या हम अपने यूरोपियन इस को संभालेंगे, मतलब हम अपने कल्चर के लोगों को संभालेंगे और दूसरे कल्चर के प्रति हम आक्रामक रहेंगे। जैसे इस समय कहाँ हो रहा है, इजराइल में ज्यूइश जो हैं वो अरब के प्रति क्या हैं, आक्रामक हैं, और अरब क्या हैं, वो ज्यूइश लोगों के प्रति आक्रामक हैं। तो फलस्तीन और इजराइल में विवाद चल रहा है। तो ये जो रुख है ये क्या है, आक्रामकता है एक दूसरे के समाज के प्रति। उनमें मौजूद ऐसी प्रचंड मनोवृत्ति समाज के आकार को बढ़ाने के लिए जिम्मेदार थी। उनमें मौजूद ऐसी जो प्रचंड मनोवृत्ति है कि हम एक दूसरे पर मिसाइल ही दाग देंगे, ऐसी जो प्रचंड मनोवृत्ति है समाज के आकार को बढ़ाने के लिए जिम्मेदार थी। क्योंकि सब लोग अपने समाज को बढ़ाना चाहते हैं। ज्यूस चाहते हैं कि हमारे ज्यादा से ज्यादा लोग फलस्तीन में रहें और इसराइल वाले चाहते हैं कि ज्यूस ज्यादा से ज्यादा रहें। तो ये जो प्रवृत्ति है इसीलिए ये इस कारण का जिम्मेदार है, जो कि सामाजिक उद्गम के लिए काफी महत्वपूर्ण थी। फिर भी जब औद्योगिक समाज स्थापित किए जाते हैं, फिर भी जब इंडस्ट्रियल जो सोशल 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 स्ट्रक्चर होता है, स्थापित होते हैं और युद्ध बंद हो जाता है। तो क्या होता है, युद्ध बंद हो जाता है, सभी लोग प्रोडक्शन करने में लग जाते हैं और विकास की राह में अड़चन पैदा करता है, है ना। औद्योगिक समाज अपनी मानव अंतःक्रिया और उच्च विशिष्टीकरण के लिए उल्लेखनीय है। जो औद्योगिक समाज है वो अपनी मानव अंतःक्रिया और उच्च विशिष्टीकरण स्पेशलाइजेशन होता है के लिए उल्लेखनीय है। जैसे अगर हमारी इंडिया में फार्मास्यूटिकल कंपनी फेमस है तो यहाँ पर सभी लोग स्पेशलाइजेशन कर रहे हैं। लखनऊ जो है मेडिकल सिटी के रूप से जाना जाता है क्योंकि यहाँ डॉक्टर्स की भरमार है और सभी डॉक्टर्स स्पेशलाइज हैं, कोई हार्ट का है, कोई आई का है, कोई किडनी का है। तो इसलिए क्या है, ये विशिष्टीकरण हो जाता है समाज का। राज्य साधारण रूप से निगरानी रखने वाली एजेंसी है। राज्य क्या है, जो स्टेट है हमारी, यूपी गवर्नमेंट कह लीजिए, केरला है, दिल्ली गवर्नमेंट है, ये क्या है, एक विशेष रूप से साधारण रूप से निगरानी रखने वाली एजेंसी है जो इंस्पेक्शन करती है कि चीजें जो प्रोसेस है वो विधान के हिसाब से, लेजिस्लेचर के हिसाब से हो रही हैं और इसकी बुनियादी भूमिका कानून और एवं व्यवस्था को कायम रखना है। और इसकी बुनियादी भूमिका क्या है, हमारे गवर्नमेंट की भूमिका क्या है कि कानून जो लेजिस्लेचर है एवं व्यवस्था जो हमारा मैनेजमेंट है उसको कायम रखना। ऐसा इसलिए है क्योंकि स्पेंसर के शब्दों में औद्योगिक समाज युद्धु समाज से काफी आगे है। जो इंडस्ट्रियल हमारा सोशल स्ट्रक्चर है वो जो युद्ध लड़ने वाला समाज था उससे काफी आगे है और ऐसे समाज अपने खुद की पूर्णता के लिए आगे बढ़ते हैं। मतलब हम जानते हैं कि हमें लड़ के दूसरे संसाधनों को नहीं छीनना है, बल्कि औद्योगिक करके, परिश्रम करके या इंडस्ट्री द्वारा मैन्युफैक्चर करके अपनी जरूरतों को पूरा करना है, जैसे कि चाइना ने किया है। चाइना में हर चीज़ का प्रोडक्शन वहाँ पर होता है उनके लोगों के लिए, इसीलिए चाइना नंबर वन है सभी चीज़ों के प्रोडक्शन में, जैसे फल हो, हम्म, सभी प्रकार के जो रेयर अर्थ मटेरियल्स होते हैं उनमें, है ना, बिजली में, इन सब चीज सभी चीज़ों में। यदि समाज घनिष्ठता के बंधन में बंधा हुआ है और वहाँ का सौहार्दपूर्ण वातावरण है तभी यह कायम हो पाएगा। अगर समाज घनिष्ठता के बंधन में बंधा हुआ है, घनिष्ठता मतलब लोग आपस में इतना घनिष्ठ है कि वो दूसरे की नेशनैलिटी को कुछ नहीं मानते हैं। जैसे चाइनीज लोग हैं, चाइनीज भाषा का प्रयोग करते हैं, चाइनीज सॉफ्टवेयर का प्रयोग करते हैं और अपने ही देश में बने हुए प्रोडक्ट का ही ज़्यादातर उपयोग करते हैं, इसीलिए वो घनिष्ठता के बंधन में बंधे हुए हैं और वहाँ पे सौहार्दपूर्ण वातावरण है जो कि वहाँ की कम्युनिस्ट पार्टी बनाए रखती है लोगों के बीच में जबरदस्ती, और तभी वहाँ पर इतना वास्ट इतना वास्ट प्रोडक्शन पॉसिबल हो पाए। लेकिन स्पेंसर के अनुसार यदि ऐसा नहीं है तो आंतरिक दरारें और आंतरिक दरारें मौजूद हैं तो समाज की अस, का अस्तित्व खत्म हो जाएगा, जैसा कि इंडिया में है। यहाँ पर आंतरिक दरारें हैं, विपक्ष कहता है कि ऐसा है वैसा है, आधे लोग चाहते हैं कि जम्मू कश्मीर जो है अलग हो जाए, आधे चाहते हैं खालिस्तान हो जाए। ऐसा अगर विचारधाराएं हैं तो देश विभक्त हो जाएगा, वहाँ पे प्रोडक्शन अच्छा नहीं हो पाएगा और जो नेतागण हैं वो केवल अपने विभिन्न राज्यों में अपनी सरकारें बनाने के लिए ही तत्पर रहेंगे और प्रोडक्शन और हमारा जो इकोनॉमिक जीडीपी है वो कभी ग्रोथ इतनी नहीं कर पाएगा। तो यही जो है स्पेंसर का विकासवाद है। स्पेंसर का विकासवाद डार्व, डार्व, डार्विनिस्ट से प्रभावित था, है ना, कि जो सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, जो सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट की थ्योरी पर ही आधारित था, ठीक है। तो इस लेक्चर में इतना ही रखते हैं, स्पेंसर का विकासवाद। धन्यवाद।